हेलो दोस्तों, Agriculture Exam Point में आपका स्वागत है। हम लेकर आए हैं agronomy के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो AFO, AO, DHO, JRF, SRF के एंट्रेंस एग्जाम में हर वर्ष पूछे जाते हैं। पहला प्रश्न है आपके सामने, बहुफसलों उत्पादन हेतु क्या करा प्रश्न? बहुफसलों उत्पादन हेतु निम्नलिखित में से कौन सी आवश्यकता की विशेष जरूरत होती है? दिए गए विकल्प में से फसल उत्पादन, फसल के उत्पादन के लिए कौन सी सबसे अधिक मात्रा में विशेष आवश्यकता होती है? सही आंसर ऑप्शन नंबर क्या आवश्यकता होती है? ऑप्शन नंबर डी, ए सभी। सिंचाई के साधनों की आवश्यकता होती है, अगर फसल उत्पादन कर रहे हैं तो सिंचाई के साधन की आवश्यकता होती है, उर्वरकों की आवश्यकता होती है और बीजों की भी आवश्यकता होती है। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, ये सभी चीज़ों की आवश्यकता होती है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, फसल सघनता की इकाई को कहा जाता है। क्या करा प्रश्न? फसल सघनता की इकाई को कहा जाता है। क्या कहा जाता है फसल सघनता की इकाई को? पहला विकल्प क्या है? फसल प्रति खेत। ये क्या है? फसल प्रति खेत। बी विकल्प क्या है? फसल प्रति मौसम। फस सी विकल्प क्या है? फसल प्रति वर्ष। और डी विकल्प क्या है? फसल इनमें से कोई नहीं। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा? फसल सघनता क्या है? फसल प्रति खेत। फसल सघनता क्या है? फसल प्रति खेत है। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, केंद्रीय शुष्क अनुसंधान संस्थान स्थित है। क्या करा? केंद्रीय शुष्क अनुसंधान जो है संस्थान स्थित है, कहाँ पर स्थित है? सही answer option number A, option number A, Jodhpur में स्थित स्थित है। कहाँ पर स्थित है? जोधपुर में स्थित है। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, फसल चक्र में फसलों की संख्या, क्या करा? फसल चक्र में फसलों की संख्या फसल चक्र के वर्ष मल्टीप्लाई हंड्रेड सूत्र द्वारा ज्ञात करते हैं। क्या करें? फसल चक्र में फसलों की संख्या फसल चक्र के वर्ष मल्टीप्लाई हंड्रेड सूत्र द्वारा ज्ञात करते हैं। सही आंसर नंबर ए, फसल चक्र गहनता ज्ञात कर, क्या क्या ज्ञात करते हैं? इस सूत्र के द्वारा फसल चक्र गहनता ज्ञात करते हैं। सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न है, सहकारी खेती की विशेषता होती है। क्या करा? सहकारी खेती की विशेषता होती है। सहकारी खेती की क्या विशेषता होती है? पहला विकल्प क्या है? भूमि का एकत्रीकरण करना। बी विकल्प संयुक्त प्रबंधन। सी विकल्प क्या है? लाभांश वितरण। डी विकल्प ए सभी। Right answer option number D, ये सभी जो है सहकारी खेती की विशेषता होती है। भूमि का एकत्रीकरण, संयुक्त प्रबंधन एवं लाभांश वितरण, ये सभी सहकारी खेती के प्रमुख विशेषताएं हैं। अगला प्रश्न है, लोबिया, आलू, गन्ना, पेड़ी कितने वर्ष का फसल चक्र है? क्या करा प्रश्न? लोबिया, आलू, गन्ना, पेड़ी जो है कितने वर्ष का फसल चक्र है? सही आंसर नंबर सी, तीन वर्ष का फसल चक्र है। लोबिया, आलू, गन्ना, पेड़ी जो है तीन वर्ष का फसल चक्र है। सही आंसर नंबर सी। अगला प्रश्न है, जब कृषि संबंधित क्या करा? जब कृषि संबंधित एक से अधिक व्यवसाय एक साथ चल चलते हैं उसे कहते हैं। क्या करा प्रश्न? जब कृषि संबंधित एक से अधिक व्यवसाय एक साथ चलते या फिर करते हैं तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? सही answer number A, option number A, मिश्रित खेती कहते हैं। क्या कहते हैं? किसी फार्म पर किसी किसान का फार्म है यहाँ पे, उस इस फार्म पे कृषि से संबंधित कृषि से संबंधित एक से अर्थात यहाँ पे कुछ और उगाया गया है, यहाँ पे कुछ और, यहाँ पे कुछ और। अगर किसी इसी तरह से अल, अलग अलग प्रकार की किस्में अलग अलग चीज़ें उगा रही हैं, उगा रहा है फार्म किसान, तो उसको क्या कहेंगे? उसको कहेंगे क्या? मिश्रित खेती। अर्थात यहाँ पे गेहूँ हो गया थोड़ा सा, यहाँ पे सब्जियाँ होगी थोड़ी सी, यहाँ पे फल फलों का उत्पादन हो गया, तो सभी सभी हो गया मिश्रित हो गया। क्या हो गया? यह मिश्रित खेती के अंतर्गत आएगा। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी खेती भारत में सर्वाधिक प्रचलित है? क्या करें? दिए गए विकल्प में से कौन सी खेती है जो भारत में सर्वाधिक मात्रा में प्रचलित है? सही आंसर नंबर बी, मिश्रित खेती जो है भारत में सर्वाधिक मात्रा में प्रचलित है। अगला प्रश्न है, धान, गेहूं, हरी खाद फसल चक्र की सघनता है। क्या करा प्रश्न? धान, गेहूं और हरी खाद की फसल चक्र की सघनता क्या है? सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, दो सौ प्रतिशत। कितनी है? दो सौ प्रतिशत जो है फसल चक्र की सघनता है। अगला प्रश्न है, कुल बोया गया क्षेत्र। क्या करा प्रश्न? कुल बोया गया क्षेत्र, कुल जोता गया क्षेत्र मल्टीप्लाई हंड्रेड सूत्र द्वारा ज्ञात किया जाता है। क्या ज्ञात किया जाता है? सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, फसल गहनता ज्ञात किया जाता है। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सी खेती के साथ पशुपालन भी किया जाता है? क्या करें? दिए गए विकल्प में से किस खेती के साथ कौन सी विकल्प है, कौन सा ऐसा विकल्प है जिसमें खेती के साथ पशुपालन भी किया जाता है? पहला विकल्प क्या है? मिश्रित खेती। बी विकल्प क्या है? सहकारी खेती। डी विकल्प क्या है? सामूहिक खेती। और सॉरी डी विकल्प क्या है? इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मिश्रित खेती के अंतर्गत किसान पशुओं का भी पालन करता है, अपने फार्म पर जो है पशुओं का भी पालन करता है। सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न है, फसल उत्पादन एवं पशुपालन साथ साथ किया जाता है। क्या करें? फसलों का पालन एवं पशुपालन दोनों साथ साथ किया जाता है। पहला विकल्प क्या है? बहु प्रकारी बहु फसलीकरण में। ऑप्शन नंबर बी क्या? रिले सस्य में। ऑप्शन नंबर सी मिश्रित खेती में। ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है option number C, option number C मिश्रित खेती जो है इसके अंतर्गत फसलों के साथ साथ पशुपालन भी किया जाता है। अगला प्रश्न है, मक्का, आलू, गेहूं, मूंग की फसल गहनता है। क्या करें? मक्का, आलू, गेहूं, मूंग की फसल गहनता है। कितनी होती है फसल गहनता? सही आंसर ऑप्शन नंबर डी चार सौ होती है। कितनी होती है? चार सौ होती है। अगला प्रश्न है, फसल चक्र के लिए क्या करें? फसल चक्र के लिए प्रभावित कारक होते हैं। क्या करें? फसल चक्र के लिए जो है प्रभावित कारक होते हैं। क्या होते हैं प्रभावित कारक फसल चक्र के लिए? सही आंसर ऑप्शन नंबर डी ये सभी, जलवायु, मृदा पीएच, सिंचाई प्रबंधन, ये सभी फसल चक्र के लिए प्रभावित कारक होते हैं। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, कौन सी खेती की प्रणाली नहीं है? क्या करा? कौन सी ऐसी है जो खेती की प्रणाली नहीं है? पहला विकल्प क्या है? राजकीय खेती, सामूहिक खेती, सहकारी खेती एवं शुष्क खेती। कौन सी जो है खेती की प्रणाली नहीं है? शुष्क खेती जो है खेती की प्रणाली नहीं है। शुष्क खेती एक मौसमी खेती है। सही answer number D, option number D शुष्क खेती। अगला प्रश्न है, शुष्क क्षेत्र में क्या करा? शुष्क क्षेत्र में उगने वाली फसल का उदाहरण है। शुष्क क्षेत्र किसे कहते हैं? जहाँ पर कम मात्रा में वर्षा हो या फिर अत्यधिक मात्रा में गर्मी होती हो, उसे क्या कहते हैं? शुष्क क्षेत्र कहते हैं। शुष्क क्षेत्र में उगाने वाले उगने वाले पौधे कौन से हैं? फसल कौन से है? सही answer number A, option number A बाजरा। अगला प्रश्न है, रिले खेती का अभिप्राय। क्या करा प्रश्न? रिले खेती का अभिप्राय। पहला विकल्प क्या है? एक खेत में दो फसलें उगाना। D sorry option option number B विकल्प क्या है? एक खेत में एक वर्ष में चार फसलें उगाना। ऑप्शन नंबर सी एक खेत में एक वर्ष में तीन फसलें उगाना। ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। रिले खेती क्या है? सही आंसर ऑप्शन नंबर बी क्या है? Option number B.
एक खेत में एक वर्ष में चार फसलें उगाना ही रिले खेती या रिले क्रॉपिंग कहलाती है। सही आंसर नंबर बी। अगला प्रश्न अगला प्रश्न है पट पटसन क्या कह रहा है? पटसन जो है किस परिवार की फसल है? सही answer number C Malvaceae. Option number C Malvaceae परिवार की पटसन फसल है। अगला प्रश्न, उद्दीपन फसलें हैं। क्या कह रहा है? उद्दीपक जो है फसलें हैं। पहला विकल्प क्या है? मेथी, प्याज, चाय, टमाटर। सही answer option number C, option number C चाय की। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, रबी की फसल है। क्या करा प्रश्न? रबी की फसल है। रबी की फसल कौन सी है? ऑप्शन नंबर डी जई। जई जो है रबी की फसल है। अगला प्रश्न, चरी बरसीम कितने वर्ष का फसल चक्र है? क्या करा प्रश्न? चरी बरसीम जो है कितने वर्ष का फसल चक्र है? सही answer number B, option number B एक वर्ष का। जो चरी बरसीम जो है कितने वर्ष का फसल चक्र है? एक वर्ष का फसल चक्र है। सही आंसर नंबर बी। अगला प्रश्न, अरहर, मूंग, गेहूं फसल चक्र की फसल सघनता है। क्या करा? अरहर, मूंग, गेहूं जो है फसल चक्र की सघनता है। सही आंसर ऑप्शन नंबर बी दो सौ। कितनी फसल चक्र की सघनता? दो सौ है। अगला प्रश्न है, बहुवर्षीय फसलें हैं। क्या करा प्रश्न? बहुवर्षीय फसलें हैं। सही answer number A lucerne. Lucerne जो है बहुवर्षीय फसलें हैं। सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न है, बाजरा किस परिवार से संबंधित है? क्या करा प्रश्न? बाजरा जो है किस परिवार से संबंधित है? पहला विकल्प क्या है? घास कुल से। बी विकल्प क्या है? मटर कुल से। सी विकल्प क्या है? सरसों कुल से। ऑप्शन नंबर डी क्या है? आलू कुल से। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बाजरा जो है किस परिवार से संबंधित है? ए, ऑप्शन नंबर ए घास कुल से संबंधित है। सही आंसर नंबर ए। अगला प्रश्न है, भूमि संरक्षी कहते हैं। पहला विकल्प क्या है? मूंग। बी विकल्प उर्द। सी विकल्प मूंगफली। डी क्या है? ए, ए सभी। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सभी। मूंग, उर्द, मूंगफली जो है भूमि संरक्षी है। सही answer number D, option number D A सभी। अगला प्रश्न है, हरी खाद वाली फसलें हैं। क्या करा प्रश्न? हरी खाद वाली फसलें हैं। पहला विकल्प क्या करा? सनई, बी विकल्प ज्वार, सी विकल्प गन्ना, ऑप्शन नंबर डी क्या है? आलू। हरी खाद की फसलें कौन सी है? सही answer option number A, option number A सनई जो है हरी खाद की फसल है। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, हरी खाद वाली क्या करा? हरी खाद आलू पेड़ी की फसल चक्र गहनता है। हरी खाद आलू गन्ना पेड़ी की फसल चक्र सघनता है। सही आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फसल चक्र गहनता कितनी है? ऑप्शन नंबर सी, हरी खाद आलू पे गन्ना और पेड़ी। हरी खाद आलू और गन्ना पेड़ी की फसल चक्र फसल चक्र गहनता कितनी है? 133 प्रतिशत जो है फसल चक्र गहनता है, 133 प्रतिशत।